आप देख रहे हैं SK Study Point Siliguri और इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे माध्यमिक परीक्षा 2024 के क्वेश्चन नंबर 9 के ऊपर में। जी हाँ, जो बेस्ड रहता है क्वेश्चन बेस्ड रहता है प्रमेय के ऊपर में, थ्योरम के ऊपर में, और उसके तुरंत बाद हम लोग चर्चा करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 पर जो CONSTRUCTION पे बेस्ड रहता है, निर्मेय पे। तो बेसिकली यह वीडियो ज्योमेट्री को कंसंट्रेट करके बनाया गया है। तो माध्यमिक परीक्षा में 2024 के माध्यमिक परीक्षा में कौन-कौन से क्वेश्चन नंबर 9 के लिए इम्पॉर्टेंट है और क्वेश्चन नंबर 11 के लिए, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं क्वेश्चन नंबर 9 और क्वेश्चन नंबर 11 में दो को दो दो क्वेश्चंस रहते हैं, किसी एक क्वेश्चन को करना पड़ता है और फाइव फाइव मार्क्स के होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 9 को हम लोग देखते हैं जो है प्रमेय के ऊपर में, थ्योरम के ऊपर में। ठीक है, तो देखिए मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से बताता हूँ। बेसिकली मैं चार ही प्रमेय बोलता था और जिसमें से आपको हमेशा दो नहीं तो एक प्रमेय मिलता रहा है इम्पॉर्टेंट। ठीक है, किंतु इस बार मुझे पांच प्रमेय बताना पड़ रहा है क्योंकि काफ़ी इम्पॉर्टेंट प्रमेय को छोड़कर प्रमेय दिया जा रहा है। ठीक है, क्योंकि 2023 में जो क्वेश्चन दिया गया था वह रिपीट भी किया गया है, तो इसीलिए इस बार प्रोबेबिलिटी थोड़ा अलग सा हो गया है। ठीक है, फिर से रिपीट करता हूँ, 2022 में आया हुआ क्वेश्चन को 2023 में दे दिया गया है। तो इसीलिए प्रमेय पे आप अगर अच्छे स्टूडेंट हैं, बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस करते हैं, तो आप बारह का बारह प्रमेय को प्रैक्टिस किए होंगे, लिख लिख कर प्रैक्टिस किए होंगे, लिख लिख कर याद कर लिए होंगे। किंतु अगर आप चॉइस में जाना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से जहाँ पे आप देखिएगा ट्रिपल टिक किया हुआ है वह ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और जिस पर डबल टिक किया गया वह कम इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखते हैं प्रमेय नंबर 2। आप अपने बुक के हिसाब से प्रमेय नंबर 32 देखिएगा, पेज नंबर 59 में, एक्सरसाइज 3 में। ठीक, यह है वृत्त के केंद्र से किसी जीवा जो व्यास नहीं है पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, यह वाला है। ठीक है, फिर पेज नंबर आप बुक में आज आकर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा 123 पेज में। ठीक है, 123 पेज का जो प्रमेय है वह बहुत इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, किसी वृत्त के एक वृत्तचाप पर निर्मित समूह केंद्र पर बना कोण उसके शीर्ष शेष परिधि पर बने कोण का दोगुना होता है। मतलब केंद्र पर बना गया बना हुआ कोण परिधि पर बना हुआ कोण का दोगुना होता है पर आधारित जो प्रमेय है। तो SK Study Point Siliguri प्रमेय का काउंटिंग जो इम्पोर्टेंट है और जो प्रमेय को पढ़ना है आपको उस हिसाब से ही नंबरिंग करके बता रहा है। तो प्रमेय नंबर 3 जो कहलाता है SK Study Point पर प्लेलिस्ट पर जब जाकर आप चेक कीजिएगा समझने के लिए, तब आपको पता चल जाएगा। अगर बुक में देखना चाहते हैं तो पेज 123 में जाइए, 34 नंबर प्रमेय कहलाता है एक्सरसाइज 7 का, उसको देख के आप प्रैक्टिस कीजिए, यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रमेय कहलाएगा। फिर एक्सरसाइज 15 में चले जाइए, पेज नंबर 211 में। 211 में जब आप आते हैं तो 211 में आप देख पाएंगे जिस प्रमेय को, वह प्रमेय नंबर 8 कहलाता है। ठीक है, वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से, से जो दो स्पर्शक खींचे जाते हैं उसकी लंबाई समान होती है और कोण भी बराबर होते हैं, इस तरह से भी दिया गया है, किंतु यहाँ पे बस इतना ही लिखा गया, आप इसी को प्रैक्टिस कीजिएगा। पेज नंबर 211 में उपप्रमेय करके लिखा गया है 41 नंबर, इसको प्रैक्टिस कीजिए, यह भी इम्पॉर्टेंट में आएगा। फिर आ जाइए प्रमेय नंबर 10, यह 255 पेज पे, 255 पेज पे जब आप आते हैं आप, तो उस समय आप देख पाइएगा प्रमेय नंबर 10 को। ठीक है, प्रमेय नंबर 10 को जो बताएगा कि एक समकोण त्रिभुज है, उसमें समकोण बिंदु से कर्ण पर डाले गए लंब के दोनों तरफ बने त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं और उनमें से प्रत्येक मूल त्रिभुज के समरूप होते हैं। समरूपता या सदृश्यता पर आधारित है या जो इम्पॉर्टेंट प्रमेय में कंसीडर किया जाता है। पेज नंबर 255 में बुक का प्रमेय नंबर 48 एक्सरसाइज 18 की बात मैं कर रहा हूँ। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मुझे इसमें और एक लग रहा है 3 प्रमेय के बाद में, वह है प्रमेय नंबर 11। जी हाँ, पेज नंबर 285 पर आप देख रहे हैं प्रमेय 49 आपके बुक में दिखेगा, किंतु एग्जैक्टली यह प्रमेय नंबर 11 है अगर सीरियली काउंट करेंगे तो। इसके बाद में और एक प्रमेय आता है जो 12 नंबर प्रमेय है। तो बेसिकली इस प्रमेय को हम लोग बोलते क्या है, पीथागोरस का प्रमेय। तो कभी-कभी परीक्षा में यह भी दे दिया जाता है कि पीथागोरस का प्रमेय लिखो और प्रमाणित करो। तो इसीलिए जो दिया गया है समकोण त्रिभुज में कर्ण के वर्ग का क्षेत्रफल अन्य दो भुजाओं पर बने वर्गों के क्षेत्रफल के योगफल के समान होता है। इस लाइन को तो आपको रट लेना है, क्योंकि अगर बोल दिया क्वेश्चन में पीथागोरस का प्रमेय लिखो और प्रमाण करो तो आपको प्रमेय लिखना पड़ेगा, फिर प्रमाण करना पड़ेगा, ठीक है। तो प्रमेय नंबर 11 इंपॉर्टेंट है और प्रमेय नंबर 12 को भी अवॉइड नहीं किया जा सकता है। अगर आप 90 लाना चाहते हैं, 85 लाना चाहते हैं तो आपको तो एक भी प्रमेय छोड़ना नहीं चाहिए। बेसिकली यही कंसेप्ट होता है कि अच्छे बच्चे सारे क्वेश्चंस को, सारे चीज़ को टच करते हैं। क्योंकि इसकी स्टडी पॉइंट पुअर से पुअर स्टूडेंट्स, एवरेज और अच्छे स्टूडेंट्स सबको कवर करता है, इसीलिए आपको सारी बातें मैं बता रहा हूँ। तो आप इसमें देख लीजिए, पीथागोरस का विपरीत प्रमेय 12 है, उसको भी थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। तो यह रह गया पूरा प्रमेय के ऊपर में चर्चा क्वेश्चन नंबर 9 पर, ठीक है। इसके बाद में हम लोग चर्चा करेंगे निर्मय के ऊपर में CONSTRUCTION। तो हमारी माध्यमिक परीक्षा 2023 की जब बात करते हैं तो अंतर्वृत्त आया हुआ था और क्षेत्रफल त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर वर्ग क्षेत्रफल बनाना था, वर्ग बनाना था। तो इस बार जो है एक्सरसाइज 17 और एक्सरसाइज 21 काफ़ी इंपॉर्टेंट आ जाता है, ठीक है। तो आप चाहें तो परिवृत्त को भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि अंतर्वृत्त आ चुका है तो परिवृत्त के आने की संभावना ज़्यादा है, किंतु मैं उसमें से निकलकर थोड़ा सोच रहा हूँ कि नहीं, अंतर्वृत्त आ चुका है तो परिवृत्त के आने की संभावना तो है, आप प्रैक्टिस करके रखिएगा। उसमें आप समकोण त्रिभुज और समबाहु त्रिभुज को लेकर परिवृत्त बनाने का प्रैक्टिस करके रखिएगा, किंतु ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वृत्त का स्पर्शक खींचना। पेज नंबर 229 में और 230 में आप जाकर देखिए, वृत्त के ऊपर स्थित एक बिंदु पर स्पर्शक खींचना और वृत्त के बाहर एक बिंदु है उस पर से वृत्त पर स्पर्शक खींचना, इन दोनों को प्रैक्टिस कीजिएगा, दो में से कोई एक आ सकता है। फिर ज्यामितीय पद्धति द्वारा दो सरल रेखाओं का मध्य समानुपाती निर्णय करना, तो इस तरह के क्वेश्चंस जो है पेज 283 में उसको प्रैक्टिस कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 1 जो है आप 283 पेज में जब जाते हैं आप अपने बुक में तो आपको देखने को मिलेगा, तो उसको प्रैक्टिस कीजिएगा। 5 centimetre, 2.5 centimetre, 10 centimetre, 4 centimetre, 4 centimetre, 3 centimetre, इस तरह का जोड़ा बना हुआ क्वेश्चन है पेज 283 में, उसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है।
और जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट मुझे लग रहा है एक्सरसाइज में, जिसमें आपको दिया रहेगा लंबाई और बोलेगा ज्यामितीय विधि द्वारा वर्गमूल का मान ज्ञात करो, ठीक है, याद रखिएगा, दे दिया जाएगा कि रूट चौदह, रूट पंद्रह, रूट बारह, इस तरह से, या ज्यामितीय विधि द्वारा मान ज्ञात करो दिया रहेगा, ठीक है, तो रूट बारह, रूट पंद्रह, रूट अठारह या टू रूट थ्री, इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, या ज्यामितीय विधि द्वारा वर्गमूल ज्ञात करो। तो आप समझ लीजिए किस तरह से कैलकुलेशंस करने हैं, किस तरह से बनाने हैं, इसको प्रैक्टिस कीजिए। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको पूरी बात समझा पाया हूँगा मैं। तो आप प्रैक्टिस कीजिए। मैथ्स में थ्योरम कंस्ट्रक्शन आपका एकदम सही होना चाहिए, एकदम सही परफेक्ट होना चाहिए, फुल मार्क्स पाना चाहिए। तो उसी को पॉइंट करते हुए मैं बता रहा हूँ, आप देखकर नोट डाउन कर लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, जो भी माध्यमिक परीक्षा दे रहे हैं उनको समझाइए, बताइए कि भाई इन सब चीज़ों पे फोकस करो, इन सब चीज़ों पे प्रैक्टिस करो। अंत तक इसके Study Point Siliguri के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऑल the best for माध्यमिक एग्जामिनेशन 2024। Bye bye.